Welcome friends, मैं विनोद। आज हम लोग जानेंगे किस तरह से अलीपुर जू के लिए ऑनलाइन टिकट बुक किया जाता है। अगर आप भी अपने फ्रेंड्स, फैमिली या बच्चे के साथ अलीपुर जू, अलीपुर चिड़ियाखाना जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लीजिए, जिससे कि आपको पता चल जाएगा किस तरह से ऑनलाइन E Ticket Book किया जाता है। अगर आप ऑनलाइन E Ticket Book करके जाते हैं तो आपको अलीपुर जू जाकर घंटों लाइन पर खड़ा रहने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। आप स्मार्ट तरीका से आप अलीपुर जू अपने फैमिली और अपने दोस्तों के साथ जा सकते हैं। आप स्मार्ट तरीके से अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ अलीपुर जू विज़िट कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं किस तरह से आप ऑनलाइन E Ticket Book करेंगे। गूगल का सर्च बार में आपको टाइप करना है अलीपुर जू। अलीपुर जू टाइप करके सर्च कीजिए, करते हैं आपके स्क्रीन पर दिखाएगा जियोलॉजिकल गार्डन अलीपुर जू। नीचे की तरफ आइए, देखिए अलीपुर जू आपका यहाँ पर वेबसाइट दिया हुआ है, कोलकाता जू। आपको इस पर अलीपुर जू पर क्लिक करना है। क्लिक करते हैं ये आपको अलीपुर जू का ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चला जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं अलीपुर जियोलॉजिकल गार्डन कोलकाता, ये ऑफिशियल वेबसाइट है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, देखिए मेनू दिया हुआ है, आपके राइट साइड में थ्री डैश दिया हुआ है, तीन डैश, इस पर क्लिक कीजिए। करते ही नीचे की तरफ देखिए E Ticket दिया हुआ है, E Ticket पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके पास बुक टिकट का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ से विजिटिंग डेट डालिए। विजिटिंग डेट में यहाँ पर क्लिक करते ही देखिए यहाँ पर कैलेंडर आ जाता है। जिस डेट में आप विजिट करना चाहते हैं उस डेट को चूज़ कर लिए। एग्जाम्पल के तौर से मैं एक डेट चूज़ कर लिया। उसके बाद देखिए यहाँ पर number of adults above five years, five years के ऊपर में जितने भी आपके साथ सदस्य रहेंगे, मेंबर्स रहेंगे, वो एडल्ट में काउंट होते हैं। जितने मेंबर्स आप लोग जा रहे हैं वहाँ पर मेंबर्स डाल दिए। एग्जाम्पल के तौर से मैं एक मेंबर फाइव मेंबर्स डाल दिया। उसके बाद अप टू चाइल्ड आते हैं, अप टू फाइव इयर्स में कितने बच्चे हैं, नंबर ऑफ चाइल्ड्स आपको यहाँ पर डालना है। एग्जाम्पल के तौर से मैंने यहाँ पर एक नंबर डाल दिया थ्री। उसके बाद आप अपना नाम यहाँ पर डाल दीजिए, जो आपका नाम है वो नाम डालिए। उसके बाद आपको ईमेल आईडी डालना है, जो भी आपका ईमेल आईडी है वो ईमेल आईडी यहाँ पर आप डाल दीजिए। उसके बाद आपको करना क्या है, उसके बाद आपको confirmations will be sent to this email ID, इस ईमेल आईडी पर आपको कन्फर्मेशंस भेजा जाएगा। आपको कन्फर्मेशंस टू ईमेल इस आईडी पर भेजा जाएगा। उसके बाद आपको अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर डालना है। डालने के बाद अगर आप चाहते हैं वीडियोग्राफी करने के लिए तो इसके लिए एक्स्ट्रा आपको टू फिफ्टी रुपीज़ देना पड़ता है। अदरवाइज़ आपको बुक टिकट नाउ पर क्लिक करना पड़ेगा। बुक टिकट पर क्लिक करते ही आपके पास पेमेंट गेटवे आ जाता है। पेमेंट गेटवे पर आप पेमेंट करके आप ऑनलाइन टिकट बुक कर सकते हैं।
आपके पास पे का इंफॉर्मेशन आ जाएंगे, पूरा टिकट का डिटेल्स, टिकट परसेंट कॉस्ट कितना है ये सारे यहाँ दिखाएगा। उसके बाद I accept पर आपको क्लिक करना है, उसके बाद पे नाउ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह का प्रोसेसिंग द पेमेंट आ जाएगा, पेमेंट का गेटवे खुल जाएगा, आप यहाँ से आपका पेमेंट करना पड़ेगा। तो देख सकते हैं इस तरह का आपका पेमेंट का आ गया है। उसके बाद आप चाहे तो क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग या पे यूजिंग यूपीआई या वीपीए, किसी से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो एग्जांपल के तौर से मैं डेबिट कार्ड चूज़ कर रहा हूँ। डेबिट कार्ड या आप चाहे तो क्रेडिट कार्ड, जिससे आपको सहूलियत है वो आप पेमेंट कर सकते हैं। कार्ड से अगर पेमेंट करना है क्रेडिट कार्ड से तो क्रेडिट कार्ड पर क्लिक कीजिएगा। क्रेडिट कार्ड का नंबर्स, आपका expiry date, year, month, name, bank name, pay now पर क्लिक करते हैं आपके पास ओटीपी आएगा, ओटीपी को सबमिट करते हैं आपका ऑनलाइन टिकट बुक हो जाएगा। पेमेंट होते ही आपके मोबाइल और ईमेल आईडी पर एक कंफर्मेशन मैसेज आ जाएगा। उस कंफर्मेशन मैसेज को आप अलीपुर जू में काउंटर पर दिखाइएगा। ऑनलाइन काउंटर पर दिखाते ही आपको वहाँ से टिकट इशू कर दिया जाएगा, आपको कोई लाइन पर खड़ा होने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आज हम लोगों ने जाने किस तरह से ऑनलाइन E Ticket बुक किया जाता है। Thank you for watching this video.